हाय दोस्त, कैसे हैं आप लोग? INDRA ENGLISH CLASSES में फिर आप से आपका आप सभी का स्वागत है। हम लोग Past Imperfect Tense का यूज इंट्रोडक्शन इससे पहले वाले वीडियो में देखे थे। अब हम लोग उसका यूज देखेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, है ना। आगे बढ़ने से पहले मैं फिर एक बार आपको याद दिला देना चाहता हूं कि आप पूरा वीडियो जरूर देखिए। जब तक आप पूरा वीडियो नहीं देखिएगा तब तक आपको कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, है ना। यही पढ़ने के लिए, यही जैसे Past Imperfect Tense अभी यूट्यूब पर मैं लोड कर रहा अपलोड कर रहा हूँ आपके लिए, यही पढ़ने के लिए आप टीचर्स के पास एक एक घंटा, दो दो घंटा, है ना, आप भाग दौड़ करते रहते हैं। लेकिन ये दो चार मिनट, पाँच दस मिनट का ये वीडियो है जिसको आप पूरा नहीं देख पाते हैं, तो ये थोड़ा सा अच्छी बात नहीं है, है ना। तो उम्मीद है कि आप पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। चलिए हम लोग आगे देखते हैं Past Imperfect Tense का यूज और उससे रिलेटेड क्वेश्चन। पहला यूज देखिए लिखा टू शो द एक्शन, है ना, which was on in past time. ये Past Imperfect Tense का पहला यूज है। इससे वैसी एक्शन को का बोध होता है जो बीते समय में जारी थी या चल रही थी, है ना। हिंदी भी लिखा है, वैसी क्रिया को दिखाने के लिए, है ना, के लिए जो भूतकाल में चल रही थी या जारी थी, है ना, बीते समय में चल रही थी या जारी थी, अभी चल रही है या नहीं चल रही है ये कहना ठीक नहीं है, है ना। जैसे देखिए, है ना, वे लोग, वे लोग, यहाँ देखिए हिंदी लिखा, वे लोग क्रिकेट खेल रहे थे। खेल रहे थे से क्या मतलब हुआ? खेलना जारी था, ये पास्ट इम्परफेक्ट हो गया, है ना, ये पास्ट इम्परफेक्ट होता है, है ना। जैसे सीता का पढ़ना जारी था तो वो पास्ट इम्परफेक्ट हो जाएगा। उन लोगों का टहलना जारी था, पास्ट इम्परफेक्ट हो जाएगा। मदन का गाना गाना जारी था, पास्ट इम्परफेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये ऐसी क्रिया जो बीते समय में जारी थी या चल रही थी तो उसे हम लोग Past Imperfect Tense में कहते हैं। जैसे राम का पत्र लिखना जारी था तो आप अंग्रेजी में कहेंगे Ram was writing a letter, है ना। सीता का यदि खाना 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 बनाना जारी था तो आप अंग्रेजी में कहेंगे सीता वाज कुकिंग फूड। उन लोगों का सड़क पर टहलना जारी था तो they were walking on the road, है ना। तो बंधु ये सभी किस टेंस में हो गया? Past Imperfect Tense में हो गया, क्योंकि इससे पता चलता है कार्य बीते समय में जारी थी। उसी तरह देखिए यहाँ लिखा है दे वेयर, या दे सब्जेक्ट हुआ, वेयर प्लेइंग वर्ब हुआ, क्रिकेट ऑब्जेक्ट हुआ। वे लोग क्रिकेट खेल रहे थे, अर्थात क्रिकेट खेलने की क्रिया बीते समय में जारी थी। फिर यदि श्याम का पत्र लिखना जारी था तो आप कहते हैं Shyam was writing a letter. आप देख सकते हैं ये पास्ट इम्परफेक्ट है। तो ऐसी क्रिया जो बीते समय में जारी थी वह कौन टेंस में हो जाता है? Past Imperfect Tense में हो जाता है, है ना। बी नंबर में अगला यूज देखिए, इफ यदि an action takes place during another action in past, the former action is in past imperfect tense and the later action is in past indefinite tense, है ना। चलिए फिर से हम लोग इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, है ना। आप देखिए बी नंबर का यूज आप देख रहे हैं, है ना। देखिए फिर से एक बार, if an action, यदि कोई क्रिया टेक्स प्लेस घटती है ड्यूरिंग अनदर एक्शन, दूसरी क्रिया के दौरान, इन पास्ट, पास्ट में, तो द फॉर्मर एक्शन, तो पहले वाली क्रिया इज होती है इन Past Imperfect Tense, पहले वाली क्रिया Past Imperfect Tense में होती है, एंड और द लेटर एक्शन, बाद वाली क्रिया इज होती है इन पास्ट इंडेफिनिट टेंस, है ना। भूतकाल में यदि कोई क्रिया घटती है, है ना, और किसी अन्य कार्य के दौरान घटती है, तो जो पहले से चल रही है वह पास्ट इम्परफेक्ट में, जो उसके दौरान हुई है पास्ट इंडेफिनिट में। इसको हिंदी में भी देख सकते हैं, यदि कोई कार्य भूतकाल में किसी अन्य कार्य के दौरान होती है तो पहले वाली क्रिया को Past Imperfect Tense में एवं बाद वाली क्रिया को पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखा जाता है। दो कार्य हो रही है, एक पहले से, एक उसके दौरान घटी। जो पहले से चल रही है पास्ट इम्परफेक्ट में, जो उसके दौरान घटी पास्ट इंडेफिनिट में। चलिए साथियों, इस रूल को हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ लिखा है जब वे लोग यहाँ आए, आप देखिए हिंदी, जब वे लोग यहाँ आए, इसको आप देखिए पास्ट इंडेफिनिट में है क्योंकि आए ही लगा हुआ, या आए, है ना। मैं किताब पढ़ रहा था, ये देखिए पास्ट इम्परफेक्ट है। सेंटेंस तो एक ही तो है, तो इसमें पहला क्लाउज जो है इसमें वर्ब है पास्ट इंडेफिनिट में, और दूसरा क्लाउज जो है इसमें वर्ब है पास्ट इम्परफेक्ट में। तो जो ये पास्ट, मैं किताब पढ़ रहा था पास्ट इम्परफेक्ट में क्यों है? क्योंकि यह पहले से जारी थी, है ना। ये बाद में क्यों है, ये पास्ट इंडेफिनिट में क्यों है? तो बाद में हुआ। तो इसी तरह जो कार्य पहले से जारी थी पास्ट इम्परफेक्ट में और उसके दौरान जो हुई पास्ट इंडेफिनिट में, इसका अंग्रेजी लिखते हैं हम लोग, है ना। जब वे लोग यहाँ आए, व्हेन दे केम हेयर, देखिए ऐसे हो गया, है ना। तब का अंग्रेजी नहीं देते, तब का अंग्रेजी कोमा दे देते हैं। मैं किताब पढ़ रहा था, I was reading a book, है ना, I was reading a book. तो ये देखिए अभी ये पास्ट इम्परफेक्ट वाला क्लॉज लास्ट में है, पास्ट इंडेफिनिट वाला पहले है, तो आप इसको उलट भी सकते हैं, इसको ले आते हैं इधर और इसको ले जाते हैं इधर, इससे मीनिंग में कोई बदलाव नहीं आती है।
फिर एक तो और एग्जाम्पल देखिए, जब मैं खिड़की खोला, एक सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट में, तब बारिश हो रही थी। देखिए इसमें रही थी लगा है पास्ट इम्परफेक्ट में, जो काम पहले से चलती है चलती है पास्ट इंडेफिनिट में, जो बाद में हुई है, जो पहले से चल रही है पास्ट इम्परफेक्ट में, है ना, जो उसके दौरान हुई पास्ट इंडेफिनिट में। तो जब मैं खिड़की खोला पास्ट इंडेफिनिट में हुई, है ना, क्योंकि वह बारिश हो रही थी पहले से, तब खोला तो देखा, पास्ट इम्परफेक्ट हो गया। तो जब मैं खिड़की खोला पास्ट इंडेफिनिट में हो गया, है ना। इसको क्लॉज उलट के बनाए हैं, when I opened the window, देखिए इसको लिखे, तब बारिश हो रही थी, इट वाज रेनिंग। देखिए पास्ट इम्परफेक्ट में ये क्लॉज को उलट पुलट भी कर सकते हैं, इससे मीनिंग में कोई बदलाव नहीं आती है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप ये रूल समझे होंगे। चलिए हम लोग इससे रिलेटेड कुछ सवाल देखते हैं, है ना। इस सवाल को देखिए जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, है ना। चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए लिखा है when you dash a letter I reached there, या देखिए I reached there past indefinite में है, तो पहुंचने का काम पास्ट इंडेफिनिट में हुआ, तो इसका मतलब है कि तब उसको पत्र लिखते हुए देखा, तो पहले से लिखने की क्रिया जारी थी, तो यहाँ पर यह कॉन्टेंस हो जाएगा पास्ट इम्परफेक्ट, क्योंकि इधर पास्ट इंडेफिनिट है, तो ये क्या हो जाएगा पास्ट इम्परफेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ वाज वेयर बी फोर लिखना होगा, तो यहाँ पर जो आप लिखिएगा क्या लिखिएगा, है ना, यहाँ पर लिखिएगा you were writing, यहाँ पर हो जाएगा वेयर, है ना, वेयर राइटिंग हो जाएगा। फिर जैसे देखिए she dash food, यहाँ देखिए लिखा है, है ना, she dash food, है ना, यहाँ देखिए लिखा she dash food, है ना, when we were playing chess, यहाँ देखिए लिखा ना when we were playing chess, जब हम, है ना, चेस खेल रहे थे, है ना, तो उसी के दौरान खाना बनाना शुरू हुआ, तो ये पास्ट इंडेफिनिट में, है ना, या बी टू हो जाएगा कुक का बी टू यहाँ लगाइएगा, है ना। श्याम वाज स्लीपिंग, देखिए पास्ट इम्परफेक्ट में सोने की क्रिया पहले से जारी थी। We dash at the door, और तब यह खटखटाना उसी के दौरान हुआ, इसलिए ये भी पास्ट इंडेफिनिट में नॉक का भी टू हो जाएगा, है ना। व्हेन वी अराइव्ड देयर, देखिए यहाँ अराइव्ड पास्ट इंडेफिनिट में हुआ, व्हेन वी अराइव्ड देयर ये कौन टेंस में हो गया, पास्ट इंडेफिनिट में हुआ। व्हेन वी अराइव्ड देयर, है ना, दे डैश लंच, है ना, तो यानी खान लंच करने की क्रिया पहले से जारी थी, पास्ट इम्परफेक्ट में हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा वेयर, है ना, हैव का बी फोर हैविंग, हैव का वी फोर हैविंग, ऐसे हो जाएगा। फिर जैसे देखिए C when, C number when जब टू और मोर एक्शंस, दो या अधिक क्रियाएं, वेयर ऑन जारी थी, जब दो या अधिक क्रियाएं जारी थी टुगेदर एक साथ, एक साथ जारी थी इन पास्ट, पास्ट में, है ना, they all are in past imperfect tense. यदि भूतकाल में दो या अधिक क्रियाएं एक साथ जारी हो, कोई आगे पीछे नहीं हो, तो वो सभी कौन टेंस में होती है, पास्ट इम्परफेक्ट में, है ना। इसको समझिए फिर हिंदी में, जब दो या अधिक क्रियाएं भूतकाल में एक साथ चल रही थी तो वे सभी Past Imperfect Tense में होती है। भूतकाल में एक साथ चल रही थी, कोई आगे पीछे नहीं, है ना, तो वह पास्ट इम्परफेक्ट में होती है। चलिए हम लोग इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, है ना। देखिए <clears throat> लिखा है एक राम किताब पढ़ रहा था, देखिए पास्ट इम्परफेक्ट है, और तुम गाना गा रहा था, ये देखिए पास्ट, दोनों देखिए एक साथ चालू था, इसलिए दोनों कौन टेंस में हो गया, पास्ट इम्परफेक्ट में हो गया। तो Ram was reading a book and you are singing a song, है ना। यहाँ देखिए लिखा है you are singing a song. जिस समय वह पत्र लिख रहा था, देखिए पास्ट इम्परफेक्ट में है, लड़कियां गाना गा रही थी, देखिए एक ही साथ जारी था, इधर उसका पत्र लिखना जारी था तो लड़कियों का गाना गाना जारी था, इसलिए दोनों सेम टेंस में। The girls were singing a song while she was writing a letter, है ना। इस तरह दोस्तों आप Past Imperfect Tense का तीसरा यूज देखें, है ना, और इससे आगे जो है हम इसके बाद वाले वीडियो में देखेंगे। आपने वीडियो देखा, समझा, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching this video.